हेलो दोस्तों आप सभी का मेरे हिंदी चानल में स्वाधत है तो आज मैं आप सभी को इस वीडियो में एक आलू से बन्यूई क्रीम की रेशिपी बताऊंगी ये आलू से बन्यूई क्रीम बहुत ही असरदार है और आपकी स्किन पर बहुत जादा बेनिफेट करती है ये क्री क्षी क्रीम को बनाना बहुत ही ईजी है और इसके लिए आपको सिर्फ कुछी इंग्रीडिक शिरूरत का पड़ेगी और इस क्रीम को बनाने के लिए सबसे पहला इंग्रीडिक हमें चाहिए आलू का रस् भी यूज़ नहीं करना चाहते तो आप बदाम का तेल भी इस रॉयल के जगह यूज़ कर सकते हैं और लास्ट इंग्रीडेंट हमें चाहिए ऐलोवेरा जेल और यहाँ पर मैं ग्रीन लीफ का ऐलोवेरा जेल यूज़ कर रही हूँ और आलू का रस बनाना बहुत ही ईज़ी है सबसे पहले आप एक कच्चा आलू लीजिए और उसको चील लीजिए और आलू को अच्छे से चीलने के बाद आप उसके दो तुपड़े कीजिए और किसी ग्रेटर या कदूकस की बदत से आप उसको कस लीजिए और आलू को अच्छे से कचने के बाद वो कुछ इस तरह दिखेगा और अब मैं इस कसरे आलू को एक साफ कटोरी में डाल रही हूँ और अब हम इस कसरे आलू को एक च्छनी की मदद से चान लेंगे और इस तरह से इस आलू करस निकाल लेंगे और कसरे आलू को अच्छे से चानने के बाद आपका आलू करस तयार है और वो कुछ इस तरह दिखेगा तो चलिए अब हम आलू की क्रीम बनाते हैं और इस आलू की क्रीम को बनाने के लिए सबसे पहले आप एक साफ कटोरी में एक से दो बड़े चमच आलू का रस ले लीजिए उसके बाद आप उसमें आदा नीबू निचोड दीजिए आदा नीमबू निचोडने के बाद आपको इसके अंदर आदा चमच विटामिनी ओईल डालना है या आप बदाम का तेल भी डाल सकते हैं अर लास में आपको इसके अंदर दो से तीन बड़े चमच एलवरा जेल डालना है और अब सभी इंग्रीरेंज को बहुत ही अच्छी तरह मिक्स करना है ताकि इसभी इंग्रीरेंज एक तूसरे गंदर अच्छे से कमबाइन हो जाएं और एक बहुत ही स्मूथ, लंफ्री, क्रीमी और फ्लफी पेस्ट बनाएं और अब सभी इंग्रीरेंज को अच्छे से मिक्स करने के बाद मैं इस क्रीम के अंदर थोड़ा सा और आलू करस डाल रही हूँ और फिर अगेन सभी इंग्रीरेंज को अच्छे से मिक्स करने के बाद आपकी आलू की क्रीम रेडी है और वो कुछ इस तरह दिखेगी ये क्रीम बहुती ज़दा क्रीमी और फ्लफी होनी चाहिए और इस क्रीम की कंजिस्सिंसी मीडियम होनी चाहिए नहीं ज़दा थिक और नहीं ज़दा रनी तो चलिए अब जानते हैं इस क्रीम को स्टोर कैसे किया जाएं इस क्रीम को स्टोर करने के लिए आपको एक एर्टाइट कंटेनर चाहिए और यहाँ पर मैं एक यह स्मॉल एर्टाइट कंटेनर यूज कर रही हूँ और अब इस क्रीम को इस एर्टाइट कंटेनर में डाल रही हूँ और इस cream को आप किसी भी airtight container में फ्रिज में रखकर 10-15 दिन तक store कर सकते हैं इस cream के अंदर बहुत ही जादा मात्रा में vitamin C और E है जो कि हमारे skin को बहुत जादा hydrated बनाते है और हमारे skin के लिए बहुत जादा beneficial है ये cream हमारे skin को brighter, tighter और moisturized रखने में मदद करती है और हमारे skin को clear और blemish free बनाती है जिससे कि हमारे चेहरे पर से सारे दाग दबे, fine lines और किसी भी प्रकार के spots जो होते हैं वो बहुत ही असानी से सिर्फ कुछ दिनों में बिल्कुल खतम हो जाते हैं इस cream के अंदर आलू और नीमू का मिश्रण है और इन दोनों ingredients के अंदर बहुत ही जादा मात्रा में bleaching properties होती हैं जो कि हमारे चेहरे पर से dark spots, pigmentation, acne scars, blemishes की problems को सिर्फ 4-5 दिन के अंदर जड़ से खतम कर देती हैं और इन सभी problems को हटाने के साथ साथ ये cream आपकी skin tone को even बनाएगी और आपकी ये आलू की cream बहुत ज़्यादा असरदार है और बहुत ही ज़्यादा अच्छी है उन creamों से जो कि आपको market में मिलती है और बहुत ज़्याद expensive होती हो और chemical से भरी होती है इस cream के अंदर आलू और एलोवरे जेल का मिश्टन भी है जो कि हमारे aging signs को जैसे की wrinkles, fine lines और pigmentation की problem को जड़ से खतम करते हैं और हमारे skin को youthful, glowing, radiant, fair और spotless सिर्फ 3-5 दिन के अंदर बनाता है तो चलिए अब देखते हैं कि इस cream को कैसे इस्तमाल किया जाए बहुत ही ज़्यादा effective results पाने के लिए तो इस cream को use करना बहुत ही अइसान है आपको पर ज़रा सी ये cream लेनी है और अपनी skin पर अच्छे से इसको 30-40 second के लिए massage करना है circular motions में ताकि ये cream आपकी skin के अंदर बहुत अच्छी से absorb हो जाए और आपकी skin को एक बहुत ही ज़्यादा healthy और radiant glow मिले और अच्छे से massage करने के बाद आपको इसको ऐसे ही रात भर के लिए छोड़ देना है और अगर आप इस cream को रात भर के लिए नहीं छोड़ना चाते हैं तो कम से कम आपको इसको 2-3 घंटे के लिए अपने चेहरे पे छोड़ना पड़ेगा ताकि आपको इस cream से बहुत ही अच्छे results मिले कुछ ही समय में और अगर आप इस cream से बहुत जाद effective results चाते हैं तो आपको ये cream दिन में 2 बार इस्तिमाल करनी पड़ेगी सबसे पहले एक सुभा और दूसरी बार आपको रात को सोने से पहले तो आज के लिए बस इतना ही और अगर आपको मेरे ये वीडियो पसंद आई हो तो आप मेरे चानल को like, share और subscribe करना न भूले बहुत सारी ऐसी अच्छे अच्छे वीडियो देखने के लिए